मुख्य मंत्री संभवता इस वक्ते कुछ कह रहे हैं वो जल्दी से सुन लेते हैं व्यवस्थाओं के साथ जो चुनाओ आयोग चाहेगा हम सारी सुव्यवस्था बनाते वे मदद भी करेंगे में खासकर 19 अपरेल हमारी 6 सीटों के चुनाओ है जो सीधी, सेडोल, जबलपूर, मंडला, बालागाट, चिंदवाडा दूसरे चड़ में 26 अपरेल को हैं जिसमें 7 सीटे हैं टीकमगर, दमो, खजराओ, सतना, रीवा, होशंगा, बाद, बेतूल इसी प्रकार से हमारा तीसरा चरण साथ मही को प्रानमो का जिसमें 8 सीटे हैं जो हमारा चंबल का बेल्ट आता है मुरेना, भिंडगवालियर, गुना, सागर, विदीशा, भौपाल, राजगर यहने बदिभारत वाला पूरा बेल्ट इसमें आएगा इसी प्रकार से मालवा का बेल्ट हमारा चोते चरण माएगा इसमें 13 मही को इसके वोट डलेंगे व्यतेवा, सुझे, निंदोर, मंसोर, अतलाम, धार, खरगोन, खंडवा यह निमाड और मालवा का बेल्ट रहेगा मुझे पूरा भरोसा है, चुनाव आयोग के मारदसन में हमारे अपने सभी मतदाता, अपने मतादेकार का उपयोग करेंगे और खासकर इस लोकतंतर के पावन यग्य में हम सबकी जवाबदारी भी और चुनाव आयोग ने जैसा कहा है हर व्यक्ति को कोशिश करेंगे, हर एक व्यक्ति का वोट डलें और आपके माद्देम से मैं अपील करना चाहूंगा के हर व्यक्ति जिसको इस चुनाव आयोग के निर्देश के अनुसार जिन्या ठारवर्स के आयोग पूरी कर ली है, वैसे तमाम युवा और बुजूर्ग सबुजूर्ग व्यक्ति जिसको जहां जैसी सुजदा मिले, वो अपने मतदान का जरूर उपयोग करें, ये यग् कर ये ये करें।